हम भी वो हैं जो कभी किसी के पीछे नहीं खड़े होते। जहां खड़े हो जाते हैं लाइन वहीं से शुरू होती है।
अमिताभ अपने आप में एक ऐसी शख्सियत है जो भारत के साथ देश विदेशों में भी प्रसिद्ध है। हर वर्ग का आदमी, चाहे बच्चा हो या बूढ़ा, सभी इनको बेहद पसंद करते हैं। इनके अनगिनत चाहने वाले हैं। इनकी अदा, इनकी आवाज, इनकी एक्टिंग का हर कोई दीवाना है। यही नहीं, इनका व्यवहार जो हर किसी से एक सा है और ये अपने फैंस के लिए हर रविवार समय निकालकर उन सभी से मिलने अपने घर के बाहर आते हैं। इनको बॉलीवुड का किंग या
तुम लोग मुझे ढूंढ रहे हो और मैं तुम्हारा यहाँ इंतजार कर रहा हूं।
शहंशाह तथा महानायक जैसी कई उपाधियां दी गई है। इंग्लिश के साथ इनकी हिंदी भी बहुत अच्छी है। हम यदि यह कहें कि यह बॉलीवुड का अहम हिस्सा है या इनसे बॉलीवुड शुरू होता है तो भी अतिशयोक्ति नहीं होगी। यह एक बहुत अच्छे एक्टर, सिंगर, लेखक, एंकर, निर्देशक और उससे भी ज्यादा बहुत अच्छे इंसान है। इनकी पहली आय मात्र तीन सौ रुपये थी, जो कि आज करोड़ों में बदल गई है। इनका
आज खुश तो बहुत हो गए तुम।
जन्म ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ बयालीस को इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश में कायस्थ परिवार में हुआ था। इनके पिता हरिवंश राय बच्चन एक बहुत बड़े और प्रसिद्ध कवि थे। हरिवंश राय बच्चन की पहली पत्नी श्यामा बच्चन थी, जिनकी टीबी नाम की गंभीर बीमारी से मौत हो गई थी। इनकी दूसरी शादी तेजी सूरी नाम की एक लड़की से हुई, जो कि एक पंजाबी महिला थी। बच्चन परिवार के दो बेटे हैं, अमिताभ और अजिताभ। अमिताभ को इनके दादाजी प्रताप नारायण श्रीवास्तव का अवतार माना जाता है। इनकी माता एक घरेलू महिला थी। इनके चेहरे के तेज, इनके हाव भाव को देखकर इनके पिता ने इनका जन्म का नाम इनकलाब
रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप होते हैं, नाम है शहंशाह।
रखा था। इनकलाब का मतलब ही क्रांति होता है। बाद में इनके पिता की साथी कवयित्री सुमित्रा नंदन पंत ने अपनी पसंद का नाम दिया तथा इनको अमिताभ नाम मिला। इसके अलावा इनसे छोटे इनके एक भाई है जिसका नाम अजिताभ बच्चन है। इनका सही मायने में सरनेम श्रीवास्तव था। इनके पिता ने इसको बदलकर बच्चन किया। उसके बाद से इनका सरनेम बच्चन हुआ। इनकी शादी तीन जून उन्नीस सौ तिहत्तर को जया बच्चन से हुई थी। इनके दो बच्चे हैं। बड़ी बेटी है जिसका नाम श्वेता बच्चन तथा छोटा बेटा है उसका नाम अभिषेक बच्चन है। इनकी बहू का नाम ऐश्वर्या राय बच्चन तथा पोती का नाम आराध्या बच्चन है। इनके पिता ने उस समय में इंग्लिश से एमए किया था, जिससे इनके घर में बचपन से शिक्षा पर
आज मेरे पास बिल्डिंगें हैं, प्रॉपर्टी है, बैंक बैलेंस है, बंगला है, गाड़ी है। क्या है तुम्हारे पास?
विशेष ध्यान दिया गया। इनकी भी पढ़ाई में उतनी ही रुचि थी। ये बहुत ही होशियार थे। इन्होंने प्रारंभिक शिक्षा Gyan Prabodhini boys high school Allahabad से प्राप्त की थी। उसके बाद शेरवुड कॉलेज नैनीताल से हाई स्कूल तक की शिक्षा प्राप्त की थी।
इसके बाद की शिक्षा इन्होंने किरोड़ीमल कॉलेज, दिल्ली से पूरी की। यहाँ इन्होंने bachelor of science and arts की डिग्री प्राप्त की है। इनके लुक के कई दीवाने हैं। जब से इन्होंने बॉलीवुड में एंट्री की थी तब से आज तक ये वैसे से ही है। समय के साथ इन्होंने खुद को भी बदला है। यह एकमात्र एक्टर है जो कि पिचहत्तर वर्ष की उम्र पार कर लेने के बाद भी अपने लुक और फिटनेस पर बहुत ध्यान देते हैं।
हम भी वो हैं जो कभी किसी के पीछे नहीं खड़े होते। जहाँ खड़े हो जाते हैं, लाइन वहीं से शुरू होती है।
इनके लुक की संक्षिप्त जानकारी इस प्रकार है। अपनी पढ़ाई दिल्ली से पूरी करने के बाद ये कलकत्ता गए। इन्होंने वहां सात साल काम किया, उसके बाद ये मुंबई आ गए। आज से लगभग पचास साल पहले काम की तलाश में यह सपने के शहर मुंबई आए थे। इन्होंने तीन मुख्य रूप से अपने जीवन को जिया था, जिसमें इनको अच्छे और बुरे दोनों तजुर्बे मिले। खासतौर पर इन्होंने फिल्मों में काम किया, उसके बाद टेलीविजन में फिर कुछ समय राजनीति में सक्रिय रहे। हम यहाँ इनके करियर के तीनों बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। फिल्मों में करियर, इन्होंने सन उन्नीस सौ उनसत्तर में बॉलीवुड में कदम रखा।
ये पुलिस स्टेशन है, तुम्हारे बाप का घर नहीं।
इन्होंने यहाँ का माहौल देखकर कहा, मैं यहाँ फिल्मों में काम की तलाश में आया था, पर शुरुआत में तो यह एक मैदान की तरह लगा। इन्होंने सन उन्नीस सौ उनसत्तर में सबसे पहले भुवन शोम नाम की एक फिल्म में अपनी आवाज दी थी। इस फिल्म को कई अवार्ड मिले थे। इसी के साथ साथ हिंदुस्तानी से मुख्य रूप से इनके करियर की शुरुआत हुई थी। इनका मानना था कि हमें काम की तलाश में डोर टू डोर जाना पड़ता था, जिससे भविष्य में एक अच्छे करियर का निर्माण हम कर पाए। उनके हिसाब से फिल्म जगत के दरवाजे खोलने के लिए खुद मेहनत करना बहुत जरूरी है। इनके लिए वो सुबह जल्दी उठते थे और स्टूडियो पर जाया करते थे और कहते थे, मैं अपनी किस्मत, अपना चेहरा, अपनी आवाज को आजमा रहा हूँ। किसी को नहीं पता था यह नौजवान इतनी आगे जाएगा। आज तक इन्होंने लगभग दो सौ से भी ज्यादा फिल्मों में काम किया है। इनको बॉलीवुड का भगवान, गॉडफादर ऑफ बॉलीवुड की उपाधि दी गई है। इन्होंने शुरुआती दौर में सन उन्नीस सौ उनसत्तर से सन उन्नीस सौ बहत्तर तक बहुत ज्यादा मेहनत करी, पर एक भी हिट फिल्म नहीं दे सके। इनकी सभी फिल्में फ्लॉप होती गई। सन उन्नीस सौ तिहत्तर में उन्होंने जंजीर फिल्म में काम किया, जिसमें उन्होंने एक ईमानदार पुलिस इंस्पेक्टर के रूप में विजय खन्ना का रोल अदा किया। तब इन्होंने कहा, मुझे खुद यकीन नहीं हो रहा था कि क्या देखकर मुझे मुख्य रोल अदा करने के लिए कहा गया। तब निर्देशक प्रकाश मेहरा और जावेद अख्तर, सलीम खान से इन्होंने इस बात को पूछा और उन्होंने जवाब दिया कि उन्होंने इनकी कई फिल्मों को बार-बार देखा तथा उनके काम करने का तरीका इन लोगों को बहुत पसंद आया, इसलिए इन तीनों ने फैसला किया कि इस फिल्म में मुख्य भूमिका इनकी ही होगी। कहा जाता नब्बे का दशक ऐसा था जब इनके ऊपर बहुत कर्जा हो गया था, इनकी फिल्में भी फ्लॉप हो रही थी। तब सन दो हज़ार में टेलीविजन शो में होस्ट के रूप में एक ऑफर आया, जिसे इन्होंने स्वीकार किया। वह शो था कौन बनेगा करोड़पति। इस शो से इनके जीवन में फिर बदलाव आया तथा तब से आज तक ये शो यही होस्ट कर रहे हैं। अभी केबीसी का बारहवां सीजन प्रसारित हो रहा है। अमिताभ जी कोरोना से ठीक होने के बाद पूरी सतर्कता के साथ इसकी शूटिंग कर रहे हैं। सन उन्नीस सौ बयासी में कुली फिल्म की शूटिंग के दौरान ये गंभीर रूप से घायल हो गए थे, जिसके लिए इनके चाहने वालों ने बहुत प्रार्थना।